दोस्तों, आज के इस काउंटरडाउन में आप स्पेशली हिंदी सीरीज नहीं देखने वाले हैं, क्योंकि आज के इस काउंटरडाउन में हम बात करेंगे कुछ ऐसी वेब सेरीज के बारे में, जो की नेट्फिक्स पर सबसे ज्यादा देखी गई है। तो चलिए, शुरू करते हैं आज का हमारा काउंटरडाउन। नंबर साथ पर है कैड। दोस्तों, ये सीरीज बहुत ही ज्यादा यूनिक है, सीरीज की स्टोरी आपको ले जाती है पंजाब, जहां पर आप घरना नाम के एक ऐसे इनसान से मिलते हैं, जो की अपनी लाइफ बड़े आराम से काट रहा होता है अपने भाई के साथ, लेकिन अचानक से ही उसे एक द जरतों को मानना पड़ता है, गुर्णा और असल में यह शर्तें क्या होती हैं पुलिस की, और आखिर तक गुर्णा की मदद किस तरह करता है, और पंजाब से गुर्णा किस तरह ड्रग्स स्मगलर का सफाया करता है, यह सारी की सारी चीजें इस सीरीज में दिखाई गई है सीरीज की स्टोरी दोस्तों, अमेजिंग है, कम से कम यह सीरीज आपको किसी भी जगह पर बोर नहीं करने वाली होगी, और यह सीरीज स्पेशली उन्हें बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाली होगी, जो की एक्शन और थ्रिलर देखना बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं जो की कम से कम आप अकेले ही देखना ज्यादा पसंद करेंगे। इसकी IMADB रेटिंग है 10 में से 8.1 इसे Netflix पर रिलीस किया गया है। दोस्तों आपको थ्रिलर पसंद है तो अगले सीरीज के बारे में जानना बिलकुल भी मिस मत करना। यह सीरीज आपके होश उड़ा देख। नमबर 6 पर है Breaking Band दोस्तों इस सीरीज को किसी भी तरह की इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। कहानी की शुरुआत होती है। एक ऐसे Chemistry टीचर से जिसे Cancer हो जाता है। लेकिन उसके पास Cancer का इलाज करवाने का पैसा नहीं होता है। इसी बीच वो Illegal काम शुरू कर देता है। आप यह भी कह सकते हैं कि वो असल में अपने Chemistry का ज्यान ड्रग्स बनाने में इस्तिमाल करता है। और यह ड्रग्स बहुत ज्यादा पॉपुलर भी हो जाता है। और आखिर तक यह Chemistry का प्रोफेसर कितने सारे हंगामे करता है इस ड्रग को लेकर यह तो आपको इस सीरीज को देखने के बाद ही पता चलने वाला है। इसके टोटल पाँच सीजन रिलीज किये गए हैं। इसे अगर आप हिंदी में देखना चाहते हैं तो बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग है। लेकिन इसमें भी आपको कुछ ऐसे एपिसोड नजर आने वाले हो जाएंगे जो की कम से कम आप अकेले में ही देखना पसंद करेंगे। अब अगली सीरीज की तरफ बढ़ते हैं जिसका क्लाइमाक्स आपको ऐसा जटका देगा कि आप दुबारा इसे देखे बिना नहीं रह पाएंगे। नंबर पांच पर है दविचर। दोस्तों यह पूरी की पूरी सीरीज एक गेमिंग कांसेप्ट पर आधारित है। 2015 में एक पॉपुलर गेम आई थी। दविचर उसी कांसेप्ट से बनाई गई है यह सीरीज। और यह सीरीज सच में लोगों को बहुत ही ज्यादा पसंद आती है क्योंकि इसकी गेम सुपर हिट रही थी। और जिन्होंने भी गेम पहले से खेल रखा था, उनके लिए यह स चुरुआत होती है दविचर से, जो कि लोगों से पैसे लेकर उन्ही के राज्य के कुछ खतरनाक डेमन से लड़ रहा होता है, यानि कि उनके शहर से डेमन का सफाया कर रहा होता है। लेकिन कुछ पैसे लेकर लेकिन इसी बीच एद विचर अपने एक डेस्टिनी तक पता चलने वाला है। इसके टोटल तीन सीजन रिलीज कर दिये गए हैं इसे हिंदी और इंग्लिश, दोनों भाशाओं में ही रिलीज किया गया है सीरीज की प्रेजन्टेशन, यू तो अमेजिंग है, सीरीज स्पेशली उन्हें बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाली होग जो कि कम से कम आप अकेले में ही देखना ज्यादा पसंद करेंगे। इसकी IMRDB रेटिंग है 10 में से 8 इसे प्रॉबलम दोस्तों इसकी जैसी सीरीज शायद आपने पहले कभी न देखी हो। कहानी की शुरुआत होती है फ्यूचर से जहां पर एक गेम की वजह से प्रेजन् को एक बार जरूर देखिए। सीरीज की प्रेजन्टेशन दोस्तों बहुत ही ज्यादा कन्फ्यूज करने वाली होगी। आपको सीरीज के जितने एपिसोड्स आप देखते चले जाएंगे उतनी ही ज्यादा यह सीरीज आपको इंट्रेस्टिंग लगनी शुरू हो इसमें आपको बहुत सारे कैरेक्टर्स नजर आने वाले होंगे। लेकिन सभी कैरेक्टर्स फ्यूचर के कुछ ऐसे रहस्य को सुलजाना चाहते हैं जो कि उनके लिए सॉल्व करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा होता है। और इन सभी फ्यूचरिस्टिक मिस्टीर चीजों को किस तरह सॉल्व किया जाता है। यह तो आपको इस सीरीज को देखने के बाद ही पता चलने वाला है। सीरीज की प्रेजेंटेशन अमेजिंग है। लेकिन इसके एक एपिसोड में आपको कुछ ऐसे दृश्य नजर आने वाले होंगे जो कि कम से कम आप अपने फैमली के साथ देखना बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे। इसे हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में ही रिलीज किया गया है। इसके टोटल 10 एपिसोड रिलीज किये गए हैं और हर एक एपिसोड बड़ी ही इंट्रेस्टिंग तरीके से प्रेजेंट किया गया है। कम से कम इसका एक भी एपिसोड आपको बकवास नहीं लगेगा इसकी IMDB रेटिंग है दन में से 7.5 इसे ऐसा सीन है जिसे शूट करने में पूरे 15 दिन लगे थे। सोचिए कितना डिटेल में काम किया गया है। अब बढ़ते हैं नंबर 3 पर नंबर 3 पर है डार्क दोस्तों इसके जैसी सर घुमाने वाली सीरीज शायद आपने पहले कभी न देखी हो। कहानी यूँ तो बड़े ही सिंपल तरीके से शुरू होती है यानि की एक मर्डर मिस्ट्री से शुरुआत होती है। लेकिन कहानी थोड़ी ही देर बाद एक टाइम ट्रेवल में फंस जाती जहां पर आप देख रहे होते हैं एक इनसान जो कि टाइम लूप में में फंस जाता है और आखिर तकक इस टाइम लूप से वह किस तरह बाहर निकलता है। ये तो आप सीरीज को देखने के बाद ही जानेंगे। इसके टोटल तीन सीजन रिलीज किये गए हैं और हर एक बड़ी ही इंट्रेस्टिंग तरीके से प्रेजेंट किया गया है। कम से कम इस सीरीज को जब आप देख रहे होंगे तो आप अपनी पलकें भी जपकना नहीं चाहेंगे। सीरीज आपको किसी भी जगह पर बोर नहीं करने वाली होगी। सीरीज की प्रेजेंटेशन सच मे अमेजिंग है इसकी आई-मेडीबी रेटिंग है 10 में से 8-7 इसे नेट्फिक्स दोस्तों इस सीरीज को किसी भी तरह की इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लेकिन नेट्फिक्स ब्रदर से जो कि अपने किंगडम को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते ह आखिर तक वे अपने किंगडम को बचाने में काम्याब हो पाते हैं या नहीं यह तो आप इस सीरीज को देखने के बाद ही जान पाएंगे सीरीज की प्रेजेंटेशन अमेजिंग है आप यह भी कह सकते हैं कि गेम ऑफ थ्रोंस के बाद अगर कोई सीरीज है तो दोस्तों दो वाइकिंग सीरीज ही है इसके टोटल सिक्स सीजन रिलीज किये गए हैं लेकिन कुछ सीजन हिंदी में भी अवेलेबल हो जाएंगे नमबर एक पर है सीक्रेट गेम्स दोस्तों यह इंडियन वेब सीरीज है कहानी की शुरुआत होती है एक ऐसे गैंगस्टर से जो यह दावा करता है कि धर्ती कुछ ही दिनों में खत्म हो जाएगी यानि कि धर्ती का पूरी तरह से विनाश हो जाएगा लेकिन असल में इस बात में कितनी ज्यादा सच्चाई है यह तो आपको इस सीरीज को देखने के बाद ही पता चलने वाला है इस सीरीज को शायद ही किसी न देखा हो series की presentation से लेकर हर चीज परफेक्ट बनाई गई है even series की story भी आपको काफी हथ तक पसंद आने वाली होगी series के season two से ज्यादा interesting season one है दोस्तों series के season two में आपको बहुत सारी चीजें हो सकता है कि बड़ी अटपटी लगे लेकिन यकीन मानिये, सीरीज का सीजन वन अमेजिंग है इसके हर एक एपिसोड में आप अच्छा खासा थ्रिल इंजॉई करने वाले होंगे सीरीज की स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप सच में बहुत ही ज्यादा कन्फ्यूज रहने वाले होंगे और हमेशा यह सोच रहे होंगे कि असल में मिस्ट्री रिवील कब होगी इसकी IMA DB रेटिंग है 10 में 8.5